आज हमारी जानकारी का विशह है रितू यानि सीजन रितू एक बर्स से छोटा कालखंड है जिसमें मौसम की दशाएं एक विशेश प्रकार की होती हैं विश्व में भारत ही एक ऐसा देश है जहां समय समय पर छे रितूए अपनी छटा बिखेरती हैं प्रते कृतु दो मास्की होती है बहरत में चुम्मॉटे ही सॉप से तीन रुथुय मानी जाती है शरद ग्रिश्म वर्षा जिसें प्रते कृतु चार महिने की होती है परन्तु प्राचीनकाल में यहा छे रित्वे मानी जाती थी वसंत ग्रिश्म वर्षा शरद हैमंद और शिशिर भारत का उत्री भाग सीतोष्नकटी बंद में तथा दक्षनी भाग उस्नकटी बंद में स्थित है अताय, उत्री भारत में तीन रित्वे होती हैं ग्रीश्मी रितू मार्ष के आरंब से पंदरह जून तक वर्शा रितू 16 जून से सितंबर के आंतर तक शीत रितू अक्टूबर्स के प्रारंब से फर्वरी के आंतर तक रहती है इसके विप्रीत दक्षिन भारत में वर्ष भर एक जैसा मौसम रहता है यहां सीट रितू दिसम्बर से 15 मार्च तक उशन शुष्क ग्रीशम रितु लगभग 15 मार्च से 10 जून तक दक्षनी पश्चमी मानसुनी पवनों का मौसम वर्षा रितु लगभग 10 जून से 30 सितंबर तक शरद रितु अक्टूबर के आरंब से दिसम्बर के प्रारंब तक पसंथ रितु को म दौरान दिल लंबे और राते छोटी होती है वर्षा रितु को मौनसून सीजन भी कहा जाता है वर्षा रितु के दौरान भारत में बहुत ज्यादा वर्षा होती है शरद रितु में घर्मी धीरे-धीरे कम होने लगती है इस मौसम के दौरान काफी महतवपुन पर्व आते ह हैं शिशी रुतू को शीत रुतू भी कहा जाता है यह मौसम साल का सबसे ठंडा मौसम होता है रितू परिवर्तन का कारण पृत्वी द्वारा सूर्य के मूल कारण बनता है तो ये थी रितू के बारे में कुछ महत्वपुन जानकारी अगर आपको जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजेगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा ताकि आगे भी आपको ऐसी अलग-अलग जानकारें मिलती रहें थैंक यू फर वाचिंग फिर मिलते हैं आगले टापिक के साथ तब तक के लिए जाहिंद।